अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका टीचर हसान अयूब। आज से ICS part 1 computer science की लेक्चर सीरीज़ स्टार्ट करने लगा हूं। ये लेक्चर सीरीज़ स्टार्ट करने का एक्चुअली मकसद ये है कि आप लोग घर बैठ के इन लेक्चर्स को सुने, समझें। इन केस अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में या मुझे आप ईमेल या टेक्स्ट मैसेज करके भी वो क्वेश्चंस क्लियर कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं।
आपके सामने इस लेक्चर की मेन स्लाइड ओपन होगी। इसमें आप देख सकते हैं कि आज जो हमने देखना है वो IT या Information Technology क्या होता है, ये चीज़ हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद देखेंगे Digital convergence क्या होता है, या उसके बाद हम देखेंगे Information Technology का आज या इसका मॉडर्न सिनेरियो अगर हम देखें फ्यूचर में इसका क्या यूजेज होगी, तो वो थोड़ा बहुत हम डिस्कस करेंगे। और इसके बाद सॉफ्टवेयर और उसकी कैटेगरीज हम डिस्कस कर लेंगे आखिर पे। सबसे पहली चीज़ हम देखते हैं Information Technology. इस चैप्टर का नाम भी आप देख सकते हैं कि Information Technology ही है। तो सबसे पहले आप देखें कि ये दो वर्ड से मिलकर बनता है। पहली चीज़ है इंफॉर्मेशन और दूसरी चीज़ है टेक्नोलॉजी। अब इंफॉर्मेशन क्या होता है, जब आप किसी डाटा के ऊपर कुछ प्रोसेसिंग परफॉर्म कर दें तो वो एक अंडरस्टैंडेबल फॉर्म बन जाती है। अंडरस्टैंडेबल फॉर्म का मतलब है कि आप सपोज करें मैंने इधर CTA लिख दिया है। अब आपको नहीं आइडिया हो रहा कि ये CTA क्या है, इसको मैं डाटा कहूँगा क्योंकि ये अंडरस्टैंडेबल नहीं है। जब मैं इसके ऊपर कुछ प्रोसेसिंग करूँगा, इसको अरेंज करूँगा तो वो क्या बन जाएगा, CAT। अब आपको पता चल रहा है कि ये क्या वर्ड लिखा हुआ है। तो इसी तरह डाटा के ऊपर जब प्रोसेसिंग कर देते हैं तो वो क्या चीज़ बन जाती है, इंफॉर्मेशन। तो इधर आप देख लें कि कैट जो लिखा हुआ है ये इंफॉर्मेशन है और CTA जो लिखा हुआ है ये डाटा है। इससे पहले एक थोड़ी आप ओवरव्यू देख लें ग्लोबल विलेज के बारे में। एक टर्म यूज़ की जाती है मॉडर्न सिनेरियो में कि दुनिया जो है वो ग्लोबल विलेज बन चुकी है। ग्लोबल विलेज का मतलब क्या है कि आप दुनिया के एक कोने में हो, दूसरे कोने की खबर आपको मिल जाती है। वो या टेलीविज़न हो या इंटरनेट के थ्रू हो या वो सैटेलाइट्स के थ्रू हो, आपको वो ख़बर एक कोने से दूसरे कोने इजीली मिल जाती है। या इवन आप पाकिस्तान में हैं, आपका कोई फ्रेंड चाइना में है या USA में है, तो आप विद इन the seconds उसको कॉल कनेक्ट कर सकते हैं, उससे फिर जो बात करना चाहिए आप वो कर सकते हैं। तो इस तरह क्या होता है कि आप पूरी दुनिया के किसी भी एरिया में किसी भी शख्स से आप कम्युनिकेट कर सकते हैं बग़ैर किसी मुश्किल, बग़ैर किसी डिफ़िकल्टी के। पुराने वक्तों में होता था कि कबूतरों को इस्तेमाल किया जाता था लेटर्स या मुख्तलिफ़ चीज़ों को कन्वे करने के लिए। इवन आप टर्किश ड्रामा की एक सीरीज़ चल रही है एर्तुग़रुल, नाम है उसका। तो उसमें काफ़ी ये चीज़ दिखाई गई है कि जब भी कोई मैसेज कन्वे करना होता था किसी दूसरे शख्स तक या किसी दूसरी जगह पे, तो वो कबूतरों का यूज़ करते थे और वो उसमें भी काफ़ी दिन लग जाते थे और पता नहीं वो कबूतर पहुंच भी पाता था कि नहीं पहुंच पाता था। तो काफ़ी सारी खैर इसके अंदर चीज़ें थीं। तो वापस आए, Information technology is a technology that merges। Merges का मतलब होता है मिलाना। Computing with high speed communication link। अब मर्ज का मतलब है मिलाना। किस किस चीज़ को Information Technology मिला रही होती है? कंप्यूटिंग डिवाइसेस, जैसा कि आपका वो लैपटॉप हो सकता है, टैब हो सकता है, वो मोबाइल आपका हो सकता है, कोई भी कंप्यूटिंग डिवाइस जो प्रोसेसिंग परफॉर्म कर सकती है उस चीज़ का जिक्र हो रहा है जिसके अंदर CPU मौजूद होगा। With high speed communication links, जब दो चीज़ों को आपस में हमने मिलाना होगा तो उसके लिए कोई ना कोई चीज़ चाहिए जो एक कंपोनेंट से दूसरे कंपोनेंट तक हमारा मैसेज या डाटा को कन्वे कर सके, ट्रांसफ़र कर सके। ये कम्युनिकेशन लिंक वायर्ड भी हो सकता है और वायरलेस भी हो सकता है। वायर्ड आजकल खैर जो ज़्यादातर कम्युनिकेशन हो रही है वो वायरलेस ही है, सैटेलाइट्स के थ्रू ही परफॉर्म हो रही है। इंटरनेट की एक आप इसकी एग्जांपल ले लें, इंटरनेट एक वायरलेस टेक्नोलॉजी है जिसमें आप बग़ैर किसी केबल के अपने मोबाइल से, लैपटॉप से किसी दूसरे शख्स को मैसेज सेंड कर सकते हैं, कोई भी डाटा सेंड कर सकते हैं। Sharing data in the form of, अब आगे क्या चीज़ बता रहा है कि कंप्यूटिंग डिवाइसेस और कम्युनिकेशन लिंक्स को मिलाते हैं, तो इसके बाद हम क्या करते हैं, अपना डाटा को, जो कि डाटा टेक्स्ट की फॉर्म में होगा या वो साउंड की फॉर्म में होगा या इमेजेस की फॉर्म में होगा या वीडियो की फॉर्म में होगा, तो उसको हम एक जगह से दूसरी जगह, एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस तक शेयर कर सकते हैं। For this purpose, the computer systems are networked in such a way। अब नेटवर्क देख लें, जब भी आप दो या दो से ज़्यादा डिवाइसेस को या कंप्यूटर्स को या लैपटॉप्स को आप इसमें कनेक्ट कर देते हैं तो हम कहते हैं ये नेटवर्क बन चुका है। इधर क्या कह रहा है कि Computer सिस्टम्स को हम नेटवर्क के अंदर ले आते हैं ताकि एक जगह पे जो डाटा प्रोसेस हो रहा है वो दूसरे कंप्यूटर्स उसको एक्सेस कर सके। इसकी एग्जांपल क्या होती है, गूगल एक बहुत बड़ा उनका सर्वर है जहाँ पे billions of the records data मौजूद है। अब वहाँ पे आप अगर कोई इंफॉर्मेशन या कोई रिकॉर्ड सर्च करना चाहते हैं सर्च इंजन पे जाके, तो रिजल्ट्स आपको शो होते हैं। तो वो रिजल्ट्स रिसेंटली जो एक सेकंड पहले अपलोड हुए हैं वो भी शो हो रहे होंगे। इवन जो 10 साल या जब से गूगल इंट्रोड्यूस हुई है, डेवलप हुई है, तो तब से जो वहाँ पे चीज़ें अपलोड हैं वो आप उसको एक्सेस कर सकते हैं without any difficulty.
आगे चीज़ एक देख लें, Digital convergence क्या होता है। Convergence का मतलब मैं पहले आपको बता दूं कि Convergence का मतलब होता है दो या दो से ज़्यादा चीज़ों को आपस में मिला दें और उसके नतीजे, उसके रिज़ल्ट में हमारी एक चीज़ तैयार हो जाए, उसको हम क्या कहेंगे, Convergence कहेंगे। The digital convergence is the technological merger. Merge का मतलब मैंने बताया था मिलाना, मर्जर का मतलब होता है मिलाने वाला। Merger of various industries enterprises through some electronic gadgets. अब इधर देख लें, इंडस्ट्रीज या एंटरप्राइजेस का मतलब है वो ऑर्गेनाइजेशंस जो कंप्यूटर्स को अपने किसी ना किसी पर्पस के लिए, सिक्योरिटी के लिए या अपने ऑफिस ऑटोमेशन के लिए उसको यूज़ कर रहे होते हैं। Through some electronic gadgets. Gadgets होते हैं आलात, वो लैपटॉप्स हो सकते हैं, वो CCTV cameras हो सकते हैं, वो आपके मोबाइल्स हो सकते हैं, वो टैब्स हो सकते हैं, कोई भी फॉर्म, किसी फॉर्म के अंदर भी ये चीज़ एग्जिस्ट कर सकती है। That exchange information between them. Between them का मतलब है कि आप एक गैजेट, एक डिवाइस से दूसरे गैजेट या डिवाइस तक वो चीज़ शेयर कर सकते हैं। The industries are computers, electronics, telecommunication and mass media. Computers आपको पता है, कंप्यूटर्स कह लें या लैपटॉप्स कह लें या मोबाइल्स कह लें, वो एक ही चीज़ बनेगी। टेलीकम्युनिकेशन देखें क्या चीज़ है। टेली का मतलब होता है फार, दूर। कम्युनिकेशन का क्या मतलब है? कम्युनिकेशन का मतलब है राब्ता करना, कम्युनिकेट करना। तो टेलीकम्युनिकेशन ऐसी कम्युनिकेशन, ऐसा राब्ता जो दूर दराज जगहों या लोकेशंस पे परफॉर्म किया जाए, कॉन्टैक्ट किया जाए, उसको हम टेलीकम्युनिकेशन कहते हैं। या मैस मीडिया, आप इंटरनेट पे देखते हैं, सोशल वेबसाइट्स पे देखते हैं कि तमाम के तमाम मैस मीडिया मौजूद है, जिसमें आप मुख्तलिफ ऑनलाइन चैनल्स आप कह सकते हैं, न्यूज़पेपर आप ऑनलाइन देख सकते हैं, काफ़ी सारी इसके अंदर चीज़ें आ जाती हैं। अभी Digital convergence के बारे में आपको कुछ थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन मज़ीद भी दे दूं कि आप लाहौर शहर में देखते हैं तकरीबन 8000 CCTV cameras install किए गए हैं। अब ये तमाम के तमाम CCTV cameras आपस में इंटरलिंक्ड होते हैं। ये तमाम स्ट्रीट्स की, तमाम जगहों की वीडियोस को कैप्चर करके उनका जहाँ पे भी हेड क्वार्टर या सर्वर मौजूद है वहाँ पे अपडेट करती जा रही होती हैं। खुदा न खास्ता अगर किसी जगह पे कोई इंसिडेंट हो जाता है जहाँ पे पुलिस को रिकॉर्ड के तौर पे कोई चीज़ चाहिए तो वो उन CCTV camera से वो रिकॉर्ड्स हासिल कर सकती है। अब इधर एक चीज़ आपको ये भी बता दूँ कि कोई क्रिमिनल है जो पुलिस जिसको नहीं पकड़ पा रही। अब आपकी पुलिस अपनी डेटाबेस को जहाँ पे उनकी तमाम का तमाम वो सिस्टम इंस्टॉल्ड है CCTV cameras पे, वहाँ पे अगर उस क्रिमिनल का एक फेस, एक शक्ल वहाँ पे उसको इंसर्ट कर दें, अपनी डेटाबेस को दे दें, तो वो CCTV cameras intelligently behave करने लग पड़ेंगे। वो कैसे? वो पूरे शहर में जहाँ पे भी 8000 कैमरास इंस्टॉल्ड हैं, जहाँ जहाँ पे वो कोई शख्स गुजरे होंगे उसके साथ वो मैच करने लग पड़ेगा कि जो पिक्चर हमें दी गई है क्या ये उसके साथ वो मैच नहीं करा। सपोज शाहदरा में या मॉडल टाउन में कोई एक क्रिमिनल है जिसकी पिक्चर उन्होंने डेटाबेस को दी थी, तो वहाँ पे कैमरास ऑटोमेटिकली हेड ऑफिस में एक अलार्म या अलर्ट सा जनरेट कर देंगे, जिससे पुलिस को आइडिया हो जाएगा कि इस वक्त वो क्रिमिनल मॉडल टाउन में है या शाहदरा में, तो ईज़िली इस तरह क्रिमिनल्स तक पहुंच सकते हैं। तो ये भी एक Digital convergence की मैंने आपको एग्जांपल दी है कि पहले वक्तों में पुलिस अगर कोई इंसिडेंट हो जाता था तो पुलिस को चीज़ें ही नहीं मिलती थी जिससे केस आगे बढ़ा सकते थे। इसी तरह बाकी हॉस्पिटल्स का हम देखें, तमाम डिपार्टमेंट्स का देखें, इवन एजुकेशन का देखें, तो तमाम की तमाम चीज़ें ऑनलाइन ट्रांसफ़र होने लग पड़ी हैं। जो पेपर वर्क पहले होता था वो काफ़ी हद तक रिड्यूस हो चुका है। इवन जो पहले पेपर वर्क या फाइल सिस्टम होते थे उनको भी कंप्यूटर्स के ऊपर ही ट्रांसफ़र किया जा रहा है। आगे Computer की डेफिनेशन हम डिस्कस कर लेते हैं। Computer is a machine that can be programmed. Programmed का मतलब होता है ऐसी मशीन, ऐसी डिवाइस जिसको आप अपनी मर्ज़ी, अपनी रिक्वायरमेंट्स के मुताबिक इंस्ट्रक्शंस दें। वो डिवाइस फर्दर फिर आपकी इंस्ट्रक्शंस को फॉलो अप करेगी और जो टास्क आपने उसको कहा हुआ होगा वो एग्जीक्यूट करने लग पड़ेगी। Accepts data, process it into useful information. कुछ देर पहले पिछली स्लाइड में मैंने आपको बताया था कि डेटा रॉ फैक्ट्स होते हैं, अंडरस्टैंडेबल नहीं होता, उसके ऊपर प्रोसेसिंग परफॉर्म करते हैं, प्रोसेसिंग के बाद वो क्या बन जाता है, इंफॉर्मेशन। तो ये किसका काम होता है? ये Computer का काम होता है कि वो डेटा के ऊपर कुछ प्रोसेस करे, कुछ प्रोसेसिंग करे, कुछ एक्शन परफॉर्म करे, तो उस डेटा को इंफॉर्मेशन के अंदर चेंज कर दे। इसके बाद ये इंफॉर्मेशन या जो रिज़ल्ट आपका तैयार होता है उसको आप किसी स्टोरेज मीडियम के ऊपर सेव या स्टोर कर सकते हैं। इन केस अगर आपको बाद में 2 दिन या 4 दिन या 10 दिन या 1 साल बाद वो चीज़ दोबारा रिक्वायर्ड हो तो आप उसको ओपन करके उसको एनालाइज या जिस पर्पज़ के लिए भी आप उसको यूज़ करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं ईज़िली।
आगे Computer की जब हमने डेफिनेशन देखी है तो इधर एक चीज़ हमने देखी है, Computer के चार मेन कंपोनेंट्स बनते हैं ये प्रोसेसिंग परफॉर्म करने के लिए, इनपुट को आउटपुट के अंदर चेंज करने के लिए। तो वो चार कंपोनेंट्स कौन से हैं? सबसे पहले इनपुट डिवाइसेस आती हैं। इनपुट डिवाइसेस ऐसे आलात, ऐसी डिवाइसेस होती हैं जिनकी मदद से आप Computer के अंदर कोई ना कोई रिकॉर्ड, कोई ना कोई इंफॉर्मेशन एंटर करवा सकते हैं। वो फिर Computer का काम होता है कि उस डाटा को, उस रिकॉर्ड को एनालाइज करे कि ये क्या कहना चाह रहा है। उसके बाद अगला कंपोनेंट, मोस्ट इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट कह लें, CPU होता है। CPU के बारे में आपको एक चीज़ ये बता दूं कि मैं ये एक चीज़ बनाई है, इसको मैं कह देता हूं कि ये एक मॉनिटर या डिस्प्ले स्क्रीन है। इसके साथ मैं कहता हूं कि ये मैंने बॉक्स बना दिया है और majority of the people misconception पाई जाती है बच्चों में, वो कहते हैं कि ये CPU है, हालांकि ये गलत है, ये CPU नहीं होता। ये वाली जो पूरा का पूरी चीज़ है इसको हम सिस्टम यूनिट कहते हैं। अब सिस्टम यूनिट के अंदर कुछ कंपोनेंट्स आते हैं। वो कंपोनेंट्स क्या क्या हो सकते हैं? CPU होता है, मेमोरी चिप्स होती हैं, मेमोरी चिप्स, मदरबोर्ड होता है, इसी तरह बसेस होती हैं। बसेस और ये तमाम इंटरनल जो स्ट्रक्चर है Computer का वो आगे वाले लेक्चर्स में चैप्टर 5 में हमने काफ़ी डिटेल के अंदर डिस्कस करना है अभी। अब CPU का काम वही होता है कि जो आप इनपुट एंटर करेंगे उसके ऊपर प्रोसेसिंग परफॉर्म करेगा, या जो डाटा आपने एंटर किया उसके ऊपर प्रोसेसिंग परफॉर्म करेगा और उसको आउटपुट या उसको इंफॉर्मेशन के अंदर चेंज कर देगा। उसके बाद जब आपका CPU action perform कर लेता है, प्रोसेसिंग कर लेता है, एक आउटपुट जनरेट कर लेता है, तो उस आउटपुट को हमने अपने यूज़र तक भी डिस्प्ले करना होता है। अब देखें जो चीज़ें मैंने अगर इस जगह पे एक लाइन ड्रॉ की है तो ये आपको आउटपुट स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले हो रही है। मैं अपने माइक्रोफोन में बोल रहा हूँ तो उसकी आउटपुट आपको आपके सिस्टम के स्पीकर्स के ऊपर सुनाई दे रही होगी। तो आउटपुट को यूज़र्स तक पहुंचाने के लिए, शो करने के लिए जो डिवाइसेस इस्तेमाल होती हैं उसको हम आउटपुट डिवाइसेस कहते हैं। एग्जांपल्स इसकी देख लें, डिस्प्ले स्क्रीन्स में मॉनिटर, LEDs वगैरह आ जाती हैं। स्पीकर्स ऑडियो आउटपुट शो करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। Printers hard copy output display करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। ये जो आपके पेपर्स या डेट शीट्स आपको कंपोज हुई मिलती हैं वो सारी की सारी प्रिंटर्स से ही हार्ड कॉपी के अंदर चेंज होती हैं, वो फिर आपको प्रोवाइड की जाती हैं।
आखिरी एक कंपोनेंट देख लें, स्टोरेज डिवाइसेस। आप किसी इवेंट पे जाते हैं, वहाँ पे आपने पिक्चर्स या वीडियोस बनाई हैं, किसी आप जर्नी पे, ट्रैवल पे निकले थे, वहाँ पे आपने कुछ वीडियोस बनाई हैं, तो उसको आप चाहते हैं कि मैं मेमोरी के तौर पे किसी जगह पे सेव या स्टोर कर दूँ। तो डेटा को या इंफॉर्मेशन को, आपकी वीडियोस को, इमेजेस को सेव या स्टोर करने के लिए जो डिवाइसेस इस्तेमाल होती हैं उनको हम स्टोरेज डिवाइसेस कहते हैं। स्टोरेज डिवाइसेस में दो कैटेगरीज एक आ जाती हैं, एक टेम्परेरीली डाटा होल्ड करती हैं, एक परमानेंट डाटा होल्ड करती हैं। ये चैप्टर 5 के अंदर हम डिस्कस करेंगे इनको कि दोनों में फ़र्क क्या क्या है। स्टोरेज डिवाइसेस की एग्जांपल डिस्कस कर लेते हैं, रैम, रोम, फ्लैश। अब ये वाली जो रैम है बेसिकली ये टेम्परेरीली डाटा होल्ड करती है। जब तक आपके Computer को पावर मिल रही है, इलेक्ट्रिसिटी आ रही है, तब तक रैम के अंदर डाटा मौजूद रहेगा। ये आप गेम खेल रहे होते हैं, चार्जिंग आपके लैपटॉप की ख़त्म हो गई है या आपके इलेक्ट्रिसिटी चली गई डेस्कटॉप Computer पे, तो वो गेम जितनी आपने खेली थी वहीं पे बंद हो जाएगी। दोबारा ऑन करेंगे तो वो गेम वहाँ पे मौजूद नहीं होगी, दोबारा से खेल के आपको उस लेवल तक आना पड़ता है। अब फ्लैश मेमोरी और हार्ड डिस्क ऐसी मेमोरीज होती हैं जो लॉन्ग पीरियड के लिए आपका डाटा होल्ड कर सकती हैं, अपने ऊपर सेव रख सकती हैं विदाउट एनी लॉस।